एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में रामू नाम का एक गरीब किसान रहता था। रामू के पास गांव में थोड़ी सी ही जमीन थी, जिस पर वह दिन रात मेहनत करता था। उसकी मेहनत और सूझबूझ के कारण उसके खेत में हमेशा अच्छी फसल ही होती थी। रामू उसी जमीन से अपना और अपने परिवार का पेट पालता था। रामू के पास ज्यादा पैसे नहीं थे, फिर भी वह संतुष्ट था और और अपने परिवार के साथ खुशहाल जीवन जीता था।
अरे भाग्यवान, इस साल बारिश ने कमाल कर दिया। इस साल बारिश पिछले साल से काफी अच्छी हुई। बारिश की वजह से हमारे खेत की फसल भी अच्छी हो पाई है, वरना पिछली बार हमारे खेत में फसल अच्छी ना होने से हमें नुकसान देखना पड़ा था।
हाँ जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो। पिछली बार हमें काफी नुकसान हुआ था। अच्छा जी, तो इस बार हमारे खेत में कितना बोरी अनाज हुआ है?
भाग्यवान, इस बार हमारे खेत में बीस बोरी अनाज हुआ है और इस अनाज से हमारा साल भर का राशन तो ही जाएगा और मैं इसमें से कुछ बोरी बाजार में बेच दूंगा, जिससे हमें कुछ पैसे भी मिल जाएंगे।
हाँ जी, आप ठीक कहते हो। इस बार हमारे पास कुछ पैसे तो आ ही जाएंगे।
अच्छा, तो भाग्यवान भोजन लगा दो, बहुत जोरों की भूख लगी है।
ठीक है जी, मैं अभी भोजन लगा देती हूँ, आप हाथ मुंह धोकर आ जाइए।
रामू हाथ मुंह धोने चला जाता है और खाना खा के रामू खेत की ओर चला जाता है। खेत पर पहुंच रामू अपना काम शुरू कर देता है। उसी गांव में दो किसान राजू और विरजू रहते थे। वह दोनों बड़े ही आलसी थे। वह अपने खेत में कुछ काम नहीं करते थे। वह दोनों रामू से नफरत करते थे और सारा दिन रामू की बुराई ही किया करते थे।
अरे विरजू भाई, रामू के खेत को देखा तुमने कैसे हरिया रहा है। पता नहीं ऐसा क्या जादू करता है अपना खेत में जो हर बार फसल अच्छी ही हो जाती है।
अरे राजू भाई, मैं तो तंग आ चुका हूं इस रामू से। इसके चक्कर में मेरी पत्नी भी अब मुझे सुनाने लगी है। बस सारा दिन कहती रहती है कि रामू को देखा कैसे मेहनत करता है और तुम बस सारा दिन घर में ही पड़े रहते हो।
भाई बात तो तुम एकदम सही कह रहे हो। इसके चक्कर में अब मेरी भी इज्जत खत्म हो गई और मुझे भी सारा दिन सुनना पड़ता है।
भाई हम कर भी क्या सकते हैं। अब इसके चक्कर में पता नहीं हमें कब तक सुनना पड़ेगा। बस पूरे दिन खेतों में ही लगा रहता है।
सही कहा भाई तुमने, बस पूरे दिन खेतों में ही लगा रहता है। और इस साल तो बारिश भी अच्छी हो गई, अब तो उसे अपने खेत से और मुनाफा होगा। हाँ भाई, पर हम कर भी क्या सकते हैं। अच्छा तो राजू भाई मैं चलता हूँ, मुझे काम याद आ गया कुछ।
फिर विरजू वहां से चला जाता है और उधर दूसरी ओर रामू अपना खेत का काम खत्म कर देता है।
चलो आज का काम तो हो गया, अब कल खेत में आके बीज डाल दूंगा, जिससे फसल समय से पक जाएगी।
इतना कह रामू घर की ओर चल देता है।
भाग्यवान, आज मैंने सारा खेत जोत दिया, जिससे हम हमारी फसल समय पर तैयार हो जाएगी और हमें अच्छा मुनाफा भी होगा।
जी, यह आपने बिल्कुल ठीक किया जो आपने सारा खेत जोत दिया। पिछली बार हमें फसल काटने में देरी हो गई थी, जिससे हमारी कुछ फसल खराब भी हो गई थी।
हाँ भाग्यवान, तुम सही कह रही हो। पिछली बार तो फसल में मुनाफा नहीं हो पाया था बिल्कुल भी।
उस गांव में एक श्यामलाल नाम का जमींदार रहता था, जो बड़ा ही लालची और कठोर था। वह हमेशा लोगों की जमीन गलत तरीके से हड़प लेता और उन्हें झूठा साबित कर उनकी जमीन पर ऐश करता था। वह एक दिन कुछ सोच रहा था, तभी उसके दिमाग में एक ख्याल आया।
मुझे गांव वालों से बहुत कम ब्याज मिल रही है, जिससे मेरे खर्च भी पूरे नहीं हो पा रहे हैं। मुझे अब कुछ ऐसा करना होगा जिसमें मेरा फायदा हो।
अपनी इसी बात को सोचते हुए जमींदार गांव में जाता है। गांव वाले जमींदार को आता देख चौंक जाते हैं और आपस में बात करने लगते हैं।
अरे राजू, ये श्यामलाल गांव की ओर क्यों आ रहा है? अब इसे क्या चाहिए? हमें तो लूट ही चुका है, अब क्या हमारे घर को लूटेगा?
अरे पता नहीं बिरजू भाई, बड़ा ही बेकार इंसान है ये श्यामलाल। मुझे लगता है कि अब भी कुछ मांगने ही आ रहा होगा। हमसे ब्याज तो दो गुनी ले ही लेता है।
राजू और विरजू आपसे में बात कर ही रहे होते हैं, तभी श्यामलाल उन्हें देख उनकी तरफ ही आ जाता है।
ए, तुम दोनों सुनो, मैं तुमको एक बात बताने जा रहा हूं। तुम यह बात अपने गांव के मुखिया से जा कह देना।
ठीक है जमींदार जी, बताइए क्या बात है?
बात यह है कि गांव के सभी किसानों को मुझे अपनी फसल का आधा हिस्सा देना होगा, वरना उन्हें अपनी जमीन छोड़नी पड़ेगी।
राजू और विरजू जमींदार की यह बात सुन चिंतित हो गए। वह जमींदार को कुछ कह नहीं सकते थे, क्योंकि जमींदार बड़ा आदमी था, इसीलिए उसकी बात मान ली।
ठीक है जमींदार जी, हम ये बात मुखिया जी को बता देंगे।
फिर जमींदार वहां से चला जाता है।
अरे राजू भाई, अब क्या करेंगे अगर हमने इस जमींदार को फसल का आधा हिस्सा दे दिया तो हमें तो कुछ नहीं बचेगा। अब राजू भाई, इस दुविधा से हमें कौन निकालेगा?
विरजू भाई, हमारी तो खेत में वैसे ही ज्यादा फसल नहीं होती है, अब इस जमींदार को फसल को आधा हिस्सा कैसे देंगे?
भाई मेरे तो सोच के ही दिमाग खराब हुए जा रहा है।
चलो विरजू भाई, मुखिया जी को यह बात बताते हैं, अब देखें वह क्या मदद कर सकते हैं।
चलो राजू भाई।
फिर वह दोनों गांव के मुखिया के पास चल देते हैं।
अरे मुखिया जी कहाँ हो, जरा बाहर आइए तो।
मुखिया जी आवाज सुन घर के बाहर आते हैं।
अरे क्या हो गया? कैसे चिल्ला रहे हो?
मुखिया जी अब आप ही बचा सकते हैं हमें उससे, बस मुखिया जी बचा लीजिए।
अरे क्या हो गया है और किससे बचाना है? साफ साफ बताओ हुआ क्या है?
मुखिया जी, उस श्यामलाल जमींदार ने कहा है कि उसे इस बार गांव के सभी किसानों से फसल का आधा हिस्सा चाहिए। अगर कोई उसे किसान उसे फसल का आधा हिस्सा नहीं देगा तो वो उसकी जमीन अपने कब्जे में कर लेगा।
अरे ये तो उसने बहुत गलत किया है, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। लेकिन श्यामलाल बहुत कठोर जमींदार है।
हाँ मुखिया जी, अब आप ही बताइए हम क्या करें।
देखो ऐसा करते, कल गांव के सभी किसानों को इकट्ठा करो। कल हम सभी किसानों के साथ बात करेंगे कि हम क्या कर सकते हैं।
ठीक है मुखिया जी, जैसा आप कहो।
फिर अगले दिन गांव के सभी किसान इकट्ठे हुए। मुखिया ने गांव के सभी किसानों को जमींदार की कही हुई बात बताई।
देखो किसान भाइयों, इस जमीन पर आप मेहनत करते हो और पूरे साल मेहनत करके अनाज उगाते हो। इसमें आपकी फसल का कोई आधा हिस्सा ले जाए ऐसा नहीं होगा।
हाँ मुखिया जी, लेकिन अब करेंगे क्या? वो श्यामलाल तो फसल का आधा हिस्सा लेके ही मनेगा, और हम उसे फसल का आधा हिस्सा कैसे देंगे?
हाँ ठीक कहा, इसलिए मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, अगर आपके कोई उपाय हो बताए।
उस गांव में सबसे budhimaan kisan रामू ही था। जमींदार की बात सुन रामू बोलता है,
मुखिया जी, मेरे पास एक उपाय है जिससे हम गांव के सभी किसानों की जमीन बचा सकते हैं।
हाँ रामू, बताओ क्या उपाय है?
मुखिया जी, जमींदार को फसल, हमारी फसल का आधा हिस्सा चाहिए तो हम उसे फसल का आधा हिस्सा देंगे। मुखिया जी, हम अपने खेत में मूली उगाएंगे, जो कि मूली का आधा हिस्सा जमीन के अंदर होता है और आधा बाहर। तो जब जमींदार अपनी फसल का आधा हिस्सा लेने आएगा तो हम उससे कहेंगे कि हम उसे फसल का ऊपर का हिस्सा देंगे और नीचे का हम रखेंगे, जिससे मूल्य के ऊपर का हिस्सा जमींदार को मिलेगा और मूल्य का नीचे का हिस्सा हमें।
अरे वाह रामू, ये तो बहुत अच्छा सुझाव दिया है तुमने। ऐसे तो गांव वालों की फसल बच जाएगी और जमींदार को भी उसका हिस्सा मिल जाएगा।
रामू की बात सुन के सभी गांव वाले उसकी तारीफ करने लगे। रामू अपने घर को आ जाता है और घर पर आके जो कुछ हुआ वह सब अपनी पत्नी को बता देता है।
आपने बिल्कुल सही सुझाव दिया है। ऐसे सभी गांव वालों की फसल भी बच जाएगी और उस श्यामलाल जमींदार को उसका हिस्सा भी मिल जाएगा।
हाँ भाग्यवान, इससे सभी गांव वालों की फसल बच जाएगी।
फिर अगले दिन रामू अपने खेतों की ओर चल देता है और खेतों पर पहुंच अपना काम शुरू कर देता है। वहीं दूसरी ओर बिरजू और राजू भी अपने खेत को फसल के तैयार कर रहे होते हैं।
अरे भाई राजू, हम तो रामू को बहुत गलत व्यक्ति मानते थे, लेकिन उसने तो पूरे गांव गांव को मदद की है।
हाँ बिरजू भाई, तुम सही कह रहे हो। अगर आज रामू नहीं होता तो वो जमींदार तो फसल का आधा हिस्सा ले जाता।
हाँ भाई, सही कहा।
फिर शाम होने पर रामू अपने घर की ओर चल देता है। ऐसे ही कुछ महीने बीतने के बाद मूल की फसल तैयार हो जाती है। फिर एक दिन श्यामलाल अपना हिस्सा लेने आता है।
लाओ, मेरा हिस्सा कहाँ है? मैंने कहा था मुझे फसल का आधा हिस्सा चाहिए।
जमींदार जी, हम आपको अपनी फसल का आधा हिस्सा जरूर देंगे, लेकिन आपको हमारी एक शर्त माननी पड़ेगी।
कैसी शर्त? बताओ क्या है तुम्हारी शर्त?
जमींदार जी, आपको हम फसल का ऊपर का हिस्सा देंगे और नीचे का हिस्सा हमारा हमारा होगा।
जमींदार रामू की यह बात सुनकर सोचता है।
अरे ये तो बड़ा मूर्ख इंसान है, फसल का ऊपर का हिस्सा मुझे दे रहा और नीचे का खुद रख रहा है। ठीक है, जैसा तुम चाहो।
फिर रामू जमींदार को खेत पर ले जाता है और जमींदार खेत पर जाके मूलियों की फसल को देखता है तो उसे अपनी बात पर बुरा लगता है, लेकिन अब जमींदार कुछ नहीं कर सकता था क्योंकि उसने फसल के ऊपर के हिस्से के लिए हाँ कर दी थी।
तुम्हारी यह चतुराई देखकर मैं बहुत खुश हुआ। मुझे एहसास हो गया कि मैं कितना गलत था। आज के बाद मैं कभी भी लालच नहीं करूंगा।
जमींदार को अपनी गलती का एहसास हो गया और उसने फिर गांव वालों से अधिक ब्याज नहीं लिया।